नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल में। मित्रों, साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण 25 अक्टूबर को लगने जा रहा है। ऐसे में 25 अक्टूबर के ठीक एक दिन पहले 24 अक्टूबर को दीपावली का पावन पर्व मनाया जा रहा है। ऐसे में दीपावली के बाद लगने वाला यह चंद्र ग्रहण का सही समय, सूतक काल और इसमें बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण बहुत ही प्रभावशाली रहेगा क्योंकि इसमें सूर्य मकर राशि में चंद्र भी गोचर करने वाला है, वहीं बुध भी अपनी राशि को परिवर्तित करने वाला है। ऐसे में आपको बता दें कि यह सूर्य ग्रहण गर्भवती महिलाओं के साथ साथ युवाओं, बुजुर्गों और बच्चों के लिए भी बहुत प्रभावशाली और प्रभावकारी रहेगा। ऐसे में इसमें बहुत ही सावधानी रखने की जरूरत रहेगी। इस वीडियो में मैं आपको ग्रहण के दौरान किए जाने वाले महत्वपूर्ण उपायों के बारे में, ग्रहण का सही समय, सूतक काल कौन सा रहेगा और गर्भवती महिलाओं को कौन सी महत्वपूर्ण सावधानी बरतने की जरूरत रहेगी, उस बारे में भी आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मित्रों, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण अक्टूबर को लगने वाला है। ऐसे में यह साल का आखिरी व दूसरा सूर्य ग्रहण रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण अमावस्या और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा को लगता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दौरान किसी भी शुभ व मांगलिक कार्य को करने की मनाही होती है। ग्रहण के दौरान सूतक काल भी रहेगा। ऐसे में साल 2022 का यह आखिरी सूर्य ग्रहण 25 अक्टूबर को लगेगा और इस दिन गोवर्धन पूजा भी होने वाली है। यह भारत के साथ साथ पूरे विश्व के आई कई अन्य देशों में भी नजर आने वाला है। हालांकि भारत में इसका प्रभाव आंशिक रहेगा, लेकिन फिर भी इसको आप जरूर मानना ही पड़ेगा क्योंकि यह आपके लिए और विशेष रूप से यह ग्रहण दीपावली के बाद लग रहा है, जिसके कारण यह सूर्य ग्रहण का महत्व बढ़ जाता है। सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, ये बहुत ही प्रभावशाली होते हैं और बहुत ही दुष्प्रभावशाली होते हैं। ऐसे में आप लोगों को सावधानी रखने की जरूरत होगी। दीपावली में ये बता दें, सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह ग्रहण कहां-कहां दिखेगा। अगर आपको भी अपने शहर का जानना है तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दें। मित्रों, यह सूर्य ग्रहण भारत के साथ ही दुनिया के कई देशों में दिखाई देगा। भारत में इसका प्रभाव आंशिक होने के कारण यह सूतक मान्य नहीं होगा। यह ग्रहण पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यूरोप, अफ्रीका के कुछ देशों में, उत्तरी हिंद महासागर, पश्चिमी एशिया आदि में अधिक समय तक दिखाई देगा और भारत में यह नई दिल्ली, Bengaluru, Kolkata, Chennai, Ujjain, Varanasi, Mathura, Helsinki, Moscow, Kabul, Islamabad, Tehran और बगदाद आदि कुछ प्रसिद्ध शहरों में दिखाई देगा, जहां आंशिक सूर्य ग्रहण रहेगा। वहीं यह सूर्य ग्रहण भारत का आखिरी सूर्य ग्रहण होगा, जो कि 25 अक्टूबर को लगने वाला है। ऐसे में सूर्य ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होती है। सूर्य ग्रहण के दौरान पूजा पाठ आप न करें। मंदिर है तो मंदिर के कपाट को बंद कर दें। सूतक काल में आप बिल्कुल भी भोजन न करें। ग्रहण के दौरान भोजन करना, सोच जाना या फिर सोना इत्यादि वर्जित होता है। गर्भवती महिलाओं को भी विशेष सावधानी रखना होगा, नहीं तो आपके पेट में पल रहे बच्चों पर इसका दुष्प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान घर के चार दीवारी के अंदर ही रहना चाहिए। सूर्य की किरणें आप तक न पहुंचे, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और सूर्य ग्रहण के दौरान आप ओम नमः शिवाय, आप हनुमान चालीसा, दुर्गा चालीसा, सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं। और सूर्य ग्रहण के दौरान आप सूर्य के मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। भगवान सूर्य को प्रसन्न करने के लिए अलग-अलग मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। सूर्य ग्रहण के समाप्त होने के बाद आप गंगा जल से स्नान आदि करके पूरे घर में साफ सफाई करके गंगा जल का छिड़काव कर दें और बचे हुए भोजन को आप या तो फेंक दें या फिर आप ग्रहण शुरू होने से पहले ही उसमें तुलसी का पत्ता डाल दें और ग्रहण के बाद आप रखे हुए पानी को भी बदल दें। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को चाकू, कैंची, सुई, नुकीली धारदार चीजों से उपयोग करने से बचना चाहिए। आप इस दौरान कोई भी कार्य न करें, आप बस बैठकर आप मंत्रों का उच्चारण करें। अब आइए जानते हैं यह सूर्य ग्रहण का सही समय व सूतक काल कौन सा रहेगा। इस बार सूर्य ग्रहण का समय 25 अक्टूबर को संध्या काल चार बजकर उनतीस मिनट पर शुरू होगा और यह शाम के पांच बजकर बयालीस मिनट पर समाप्त होगा। ग्रहण के पहले और बाद में सूतक काल रहता है। हालांकि इसके सूतक का काल का कोई भी असर भारत में नहीं दिखेगा। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन बेहतर हो। जय मां।